नमस्कार दोस्तों, मैं MAYUR SURYAVANSHI आपका स्वागत करता हूं फिर से Suryavanshi Academy पर। लास्ट वीडियो में हमने देखा था कि हम गवर्नर जनरल पढ़ रहे थे और गवर्नर जनरल के अंदर हमने जो कंपनी के अधीन गवर्नर जनरल थे उनके बारे में सभी प्रकार की जानकारी प्राप्त कर ली है। तो मुझे आशा है कि आपने पुराना वाला वीडियो देखा होगा, अगर नहीं देखा है तो डिस्क्रिप्शन में उसका लिंक है, आप वहां जाके इस वीडियो को देख सकते हैं। आज बात करने वाले थे हम इसके Part B के बारे में, और जैसे मैंने आपको बताया था कि इसके चार पार्ट आने वाले हैं। पहले पार्ट के अंदर हम पढ़ चुके हैं कंपनी के अधीन आने वाले गवर्नर जनरल, तो आज हम पढ़ेंगे भारत के गवर्नर जनरल। तो भारत के गवर्नर जनरल जो हैं बेसिकली 1833 के चार्टर्ड एक्ट के माध्यम से गवर्न होने वाले हैं और कुल मिला के हमारे पास छः गवर्नर जनरल आने वाले हैं। तो ब्रीफ में मैं आपको बता देता हूं कि इससे पहले हम पढ़ेंगे विलियम बेंटिक के बारे में। विलियम बेंटिक जो है 1828 से लेकर हमारे पास 35 तक तो रहने वाले हैं और भारत के पहले गवर्नर जनरल ये हो जाते हैं। इसके बाद पढ़ेंगे चार्ल्स मेटकॉफ के बारे में, लार्ड ऑकलैंड के बारे में, फिर एलनबरो के बारे में। इसी प्रकार से हम लॉर्ड हार्डिंग और लास्ट में पढ़ लेंगे लॉर्ड डलहौजी के बारे में। लॉर्ड डलहौजी के बारे में आपको पता ही होगा कि लॉर्ड डलहौजी का जो काल था वो 1856 में ख़त्म हो जाएगा और लॉर्ड डलहौजी की वजह से हमारे पास अठारह सौ सत्तावन की क्रांति होगी और भारत के गवर्नर जनरल को हम वायसरॉय में कन्वर्ट करेंगे। तो ये नेक्स्ट पार्ट होगा। क्लास को शुरू करते हैं और समझते हैं भारत के गवर्नर जनरल के बारे में कि किस किस प्रकार के उन्होंने काम किए और एग्जाम्स में कौन से प्रश्न इससे आने वाले हैं। दोस्तों, मैं बहुत मेहनत करके वीडियो बना रहा हूं, तो उम्मीद करूंगा कि आप इस वीडियो को दो या तीन बार ज़रूर देखें ताकि आपको किसी प्रकार का कोई डाउट नहीं रहे। फिर भी अगर कोई डाउट रहता है, मेरी कोशिश रहेगी कि मैं सभी चीज़ों के ऊपर खुलकर बात करूं आपसे, हर एक छोटी-छोटी पॉइंट को आपको बताऊं कि कौन सी एग्जाम में क्या पूछा जाता है। तीन चार बुक्स का सहारा लेके मैं वीडियो बना रहा हूं, तो कोशिश कीजिएगा कि आप इसको अंत तक देखें और पूरा देखें। अगर कोई बात समझ में नहीं आती है तो प्लीज़ कमेंट करके मुझे बताइए, मैं उसके लिए आपके लिए सुनिश्चित हल उसका आपको बताने की कोशिश करूंगा। तो क्लास स्टार्ट करते हैं भारत के पहले गवर्नर जनरल के बारे में।
लॉर्ड विलियम बेंटिक 1828 से लेकर 1835 तक इनका कार्यकाल रहेगा। विलियम कैंडविश बेंटिंक को भारत का प्रथम गवर्नर जनरल का पद सुशोभित करने का गौरव प्राप्त है। जुलाई 1828 में बंगाल के गवर्नर जनरल का कार्यभार इन्होंने संभाला। व्यक्ति हैं मील और एक व्यक्ति हैं बेथलम। इनके विचारों से ये काफ़ी प्रभावित थे और कट्टर हिगलवादी या फिर उदारवादी इनको कह सकते हैं। भारत के गवर्नर जनरल के पद पर आसीन होने से पूर्व 1803 में वे मद्रास के गवर्नर भी रह चुके थे। उसी के समय में 1801 में माथे पर जातीय चिन्ह लगाने और कान में बालियां पहनने से मना करने पर वेल्लोर में सैनिक विद्रोह भी कर दिया गया था। बेंटिक के सामाजिक सुधारों की अगर बात करें तो सबसे महत्वपूर्ण सुधार था सती प्रथा का अंत। गवर्नर जनरल जैसे कि विलियम बेंटिक से पहले के जितने भी गवर्नर जनरल थे, किसी ने भी इस क्रूर प्रथा को छेड़ने का प्रयास नहीं किया था। बेंटिक ने इस प्रथा के खिलाफ कानून बनाकर 1829 में धारा 17 द्वारा विधवाओं के सती होने को अवैध घोषित कर दिया था।
अपने प्रारंभिक क्षणों में ही कानून मात्र बंगाल प्रेसिडेंसी में लागू किया गया था, पर 1830 ईस्वी तक इसे बम्बई तथा मद्रास प्रेसिडेंसी में भी लागू कर दिया गया। राधाकांत जे देव जैसे रूढ़िवादियों ने सती प्रथा पर प्रतिबंध का विरोध किया, जबकि राजा राम मोहन राय और देवेंद्र नाथ टैगोर जैसे प्रगतिशील लोगों ने बेंटिक के प्रति आभार प्रकट किया और अंग्रेजी सम्राट को पत्र भी लिखे। इस प्रकार देवी देवताओं के सम्मुख नरबलि को बेंटिक ने बंद करवाया तथा राजपूतों में लड़कियों की शिशु हत्या पर भी प्रतिबंध लगाए गए। लॉर्ड विलियम बेंटिक के समय में ही ठगी प्रथा का प्रचलन जोरों पर था। चोर, डाकुओं व हत्यारों के समूह को ठग कहा जाता था। प्रायः निर्दोष तथा आरक्षित व्यक्तियों को ये लूट लिया करते थे। ठगी के कार्यों में लिप्त रहने वाले लोग अवध से हैदराबाद, राजपूताना तथा बुंदेलखंड तक में सक्रिय थे। बेंटिक ने कर्नल कर्नल स्लीमन तथा स्थानीय रियासतों की मदद से 1830 ईस्वी में ठगी को समाप्त करने हेतु एक अभियान छेड़ा। परिणाम स्वरूप अठारह ईस्वी के पश्चात संगठित रूप से ठगों का अंत हो गया। तो याद रखिएगा, ठगी प्रथा को अंत करने में विलियम बेंटिक का साथ दिया था कर्नल स्लीमैन ने। लॉर्ड विलियम बेंटिक ने सरकारी सेवाओं में भेदभावपूर्ण व्यवहार को खत्म करने के लिए 1833 में एक एक्ट लाए और उसकी धारा 87 के अनुसार जाति या रंग के स्थान पर योग्यता को ही सेवा का आधार माना गया। बेंटिक ने समाचार पत्रों के प्रति उदार दृष्टिकोण अपनाते हुए उनकी स्वतंत्रता की वकालत भी की। विलियम बेंटिक समाचार पत्रों को असंतोष की रक्षा का अभिद्वार मानता था। उसने मद्रास के सैनिक विद्रोह का उल्लेख करते हुए बताया कि कलकत्ता और मद्रास दोनों जगह पर ही स्थिति एक जैसी थी, किंतु मद्रास में विद्रोह इसलिए हुआ क्योंकि वहाँ समाचार पत्रों की स्वतंत्रता नहीं थी। इस प्रकार विलियम बेंटिक भारतीय समाचार पत्रों को मुक्त करना चाहता था, किंतु 1835 ईस्वी में खराब स्वास्थ्य के आधार पर बेंटिक द्वारा इस्तीफा देने के कारण समाचार पत्रों को प्रतिबंध से हटाने का श्रेय जो है इनके बाद आने वाले गवर्नर चार्ल्स मेटकॉफ को मिल गया। अब बात करते हैं विलियम बेंटिक के शिक्षा के क्षेत्र में सुधारों की। तो शिक्षा के क्षेत्र में विलियम बेंटिक ने महत्वपूर्ण सुधार किए। उन्होंने शिक्षा के उद्देश्य एवं माध्यम दोनों पर गहरा अध्ययन किया। शिक्षा के लिए अनुदान का प्रयोग कैसे किया जाए, यह विचारणीय विषय रहा। विवाद फंसा कि अनुदान का प्रयोग प्राच्य साहित्य के विकास के लिए किया जाए या फिर पाश्चात्य साहित्य के विकास के लिए किया जाए। प्राच्य विद्या के समर्थकों का नेतृत्व विल्सन और प्रिंसेप ने किया तथा पाश्चात्य शिक्षा पद्धति का समर्थन नेतृत्व करने वाले ट्रेवेलियन थे, जिनका समर्थन राजा राम मोहन राय ने भी किया था। अंततः इस विवाद के निपटारे के लिए मेकाले की अध्यक्षता में एक समिति बनाई गई, जिसके पाश्चात्य विद्या के समर्थन में अपना निर्णय दिया।
उसने अपने विचारों को 2 फरवरी 1835 के सुप्रसिद्ध स्मरण पत्र में प्रतिपादित भी किया। अपने प्रस्तावों में मैकाले की योजना थी कि हमें एक ऐसा वर्ग बनाना है जो रंग तथा रक्त से तो भारतीय हो, परंतु प्रवृत्ति, विचार, नैतिकता तथा बुद्धि से अंग्रेज हो। मैकाले के विचार 7 मार्च 1835 को एक प्रस्ताव द्वारा अनुमोदित कर दिए गए, जिसमें यह निश्चित हुआ कि उच्च स्तरीय प्रशासन की भाषा जो होगी वो अंग्रेजी होगी। 1835 ईस्वी में ही लॉर्ड विलियम बेंटिक को कोलकाता में कोलकाता मेडिकल कॉलेज की नींव भी इन्होंने रखी। अब अगर बात करें शिक्षा के बाद वित्तीय सुधारों की, तो लॉर्ड विलियम बेंटिक ने सैनिकों को दी जाने वाली भत्ते की राशि को कम कर दिया। तो इस प्रकार से पहला वित्तीय सुधार किया। अब कलकत्ता में 40 मील की परिधि में नियुक्त होने पर भत्ते का आधा देय दिया जाना सुनिश्चित किया गया। बंगाल में भू राजस्व को एकत्र करने वाले क्षेत्रों को प्रभावकारी प्रयास किए गए। इसके साथ में अफीम के व्यापार को नियमित करते हुए इसे केवल बम्बई बंदरगाह से निर्यात की सुविधा दी गई। इसका परिणाम यह हुआ कि कंपनी को निर्यात कर का जो भाग था वो अब ज़्यादा मिलने लग गया था। इस कारण राजस्व में भी वृद्धि हुई। बात करते हैं बेंटिक ने कॉर्नवालिस द्वारा स्थापित जो प्रांतीय अपीली और सर्किट न्यायालय थे उनको बंद करवा दिया। इसका कार्य मजिस्ट्रेट तथा कलेक्टरों में उसने बांट दिया। न्यायालयों की भाषा पहले फारसी थी, तो अब फारसी के स्थान पर विकल्प के रूप में स्थानीय भाषाओं का प्रयोग की अनुमति विलियम बेंटिक ने दे दी। उच्च स्तर के न्यायालयों में अंग्रेजी का प्रयोग होने लग गया था। बेंटिक ने भारतीय रियासतों के प्रति तटस्थ बने रहने की नीति का पालन भी किया। हैदराबाद ले लो या बूंदी, जोधपुर, कोटा या भोपाल में बेंटिक ने अहस्तक्षेप की नीति का पालन किया। परंतु 1831 ईस्वी में मैसूर तथा 1834 ईस्वी में कुर्ग एवं कछाड़ को अंग्रेजी साम्राज्य में शामिल भी बेंटिक ने किया। यह इसके हस्तक्षेप की नीति का पालन था। बेंटिक रूस के मध्य एशिया की ओर अग्रसर होने के विषय में जागरूक था। उसने रणजीत सिंह से मित्रता की तथा सिंध के अमीरों को एक व्यापारिक संधि के लिए मनाया। उसने काबुल के सिंहासन के लिए शाह शुजा का पक्ष लिया। 1833 के चार्टर्ड एक्ट द्वारा बंगाल के गवर्नर जनरल को भारत का गवर्नर जनरल बना दिया गया। इस प्रकार से 1833 में बंगाल का गवर्नर लॉर्ड विलियम बेंटिक 1833 में भारत का पहला गवर्नर जनरल गया और इस प्रकार से लॉर्ड विलियम बेंटिक के बाद 1835 में आएंगे सर चार्ल्स मेटकॉफ।
मात्र एक वर्ष तक भारत के गवर्नर जनरल के पद पर कार्य करने वाले चार्ल्स मेटकॉफ को प्रेस पर से नियंत्रण हटाने के लिए याद किया जाता है। इसी कारण इन्हें समाचार पत्रों के मुक्तिदाता के रूप में भी संबोधित किया गया है। इस प्रकार चार्ल्स मेटकॉफ के जीवन में समाचार पत्रों से नियंत्रण हटाने के अलावा और कोई प्रमुख घटना सामने नहीं आती। इसके बाद आएंगे लॉर्ड ऑकलैंड। लॉर्ड ऑकलैंड 1836 से लेकर 1842 ईस्वी तक भारत के गवर्नर रहेंगे। ऑकलैंड के शासनकाल में सबसे प्रमुख जो महत्वपूर्ण घटना थी वो थी प्रथम आंग्ल अफगान युद्ध। यह अफगान युद्ध अठारह सौ उनचालीस से बयालीस के बीच लड़ा गया था। इस युद्ध की अगर भूमिका में जाएं कि कैसे युद्ध शुरू हुआ तो 1836 की बात है। अंग्रेज़ों, शाह शुजा और रणजीत सिंह के बीच में एक संधि होती है, इसे त्रिपक्षीय संधि कहते हैं। यहाँ पर रणजीत सिंह संधि करते हैं अंग्रेज़ों के साथ और अंग्रेज़ों की मध्यस्थता को स्वीकार कर लेते हैं। शाह शुजा अंग्रेज़ों के साथ संधि करते हैं और अपने जो कर की जो शेष राशि थी उसकी आशा में सिंध पर से अपनी श्रेष्ठता का अधिकार ये वापस ले लेते हैं। तो जो हमारे शाह शुजा हैं वो सिंध को पाना चाहेंगे और राजा रणजीत सिंह अपने अधिकारों की मांग करना चाहेंगे। जब इन तीनों गुटों के बीच में आपसी अधिकारों की मांग होगी तो यहाँ पर प्रथम अफगान युद्ध जो है वो उसकी पूरा एक ग्राउंड तैयार हो जाएगा। तो अठारह सौ उनचालीस से बयालीस के बीच में युद्ध लड़ा जाएगा। अब बात करें लॉर्ड ऑकलैंड के काल में तो अठारह सौ उनचालीस में ही लॉर्ड ऑकलैंड ने कलकत्ता से दिल्ली तक एक ग्रांड ट्रंक रोड का निर्माण भी शुरू करवाया था। इसके अलावा अतिरिक्त और कुछ नहीं है इनमें। अब बात करते हैं अगले गवर्नर जनरल की। भारत के अगले गवर्नर जनरल बनेंगे लॉर्ड एलेनबरो। 1842 ईस्वी में एलेनबरो की भारत में गवर्नर जनरल के पद पर नियुक्ति हुई। उसके समय में प्रथम अफगान युद्ध जो है वो समाप्त हुआ था। एलेनबरो ने चार्ल्स नेपियर और असैनिक एवं सैनिक शक्तियों के साथ इन्होंने सिंध भेजा। नेपियर ने अगस्त 1843 में सिंध को पूर्ण रूप से ब्रिटिश साम्राज्य में मिला लिया। चार्ल्स नेपियर ने कहा कि सिंध विजय एक एकाकी घटना नहीं थी, यह तो अफगान तूफान की पूंछ थी। सिंध का ब्रिटिश साम्राज्य में विलय ही अफगान संघर्ष का परिणाम था। एलेनबरो का कार्यकाल कुशल अकर्मण्यता की नीति कहा जाता है क्योंकि इन्होंने कुछ स्पेशल काम किया नहीं है। इसके बाद आएंगे लॉर्ड हार्डिंग। लॉर्ड हार्डिंग ने 1844 से लेकर 1848 तक भारत के गवर्नर जनरल बनकर रहेंगे। उसके समय की महत्वपूर्ण घटना अगर बात करें तो प्रथम आंग्ल सिख युद्ध 1845 से 46 वाला।
और इस युद्ध का परिणाम जो था वह अंग्रेजों के पक्ष में रहेगा। अंग्रेजों ने अपना साम्राज्य जलंधर से पंजाब तक विस्तृत कर लिया, आपको मैप में दिख रहा होगा। उसके सुधारों में मुख्य रूप से उत्पाद कर से बहुत सी वस्तुओं को मुक्त कराना, नमक पर वसूली होने वाली राशि को आधा कर देना, साथ ही नरबलि तथा सती प्रथा के प्रचलन पर प्रतिबंध लगाना आदि शामिल थे। तो लार्ड हार्डिंग ने ज़्यादा कुछ नहीं किया, एक ही युद्ध है तो सिख युद्ध याद रखिएगा, शॉर्टकट है कि सिख जो है वो बहुत हार्ड स्वभाव के होते हैं, हार्ड लोग होते हैं, तो सिखों को हराने वाला हार्डिंग याद रह जाएगा आपको, हार्ड से हार्डिंग। नेक्स्ट गवर्नर जनरल के रूप में लॉर्ड डलहौजी जो हैं 1848 में earl of Dalhousie governor general बनकर भारत आएंगे। उनका शासनकाल जो है आधुनिक इतिहास में एक स्मरणीय काल रहा है, क्योंकि उसने युद्ध व व्यवगत के सिद्धांत को आधार पर अंग्रेजी साम्राज्य का विस्तार करते हुए अनेक महत्वपूर्ण सुधार कार्यों को संपन्न किया था। डलहौजी के समय में अंग्रेजों द्वारा प्राप्त की गई अगर महत्वपूर्ण सफलताओं की बात की जाए तो नंबर वन अगर बात करें तो द्वितीय आंग्ल सिख युद्ध इनके काल में हुआ था। 1848 से 49 तक पंजाब का ब्रिटिश साम्राज्य में विलय कर लिया गया। डलहौजी की ये पहली सफलता थी। मुल्तान के गवर्नर मूलराज के विद्रोह को दो अंग्रेजी अधिकारियों की हत्या और हजारों के सिख गवर्नर जो थे हमारे चतर सिंह के विद्रोह ने पंजाब में सर्वत्र अंग्रेज विरुद्ध की स्थिति पैदा कर दी थी। अतः डलहौजी ने द्वितीय आंग्ल सिख युद्ध के पश्चात 29 मार्च 1849 की घोषणा द्वारा पंजाब का विलय किया गया। महाराजा दिलीप सिंह को पेंशन दे दी गई और इस युद्ध के विषय में डलहौजी ने कहा है कि सिखों ने युद्ध मांगा था, यह एक प्रतिशोध सहित लड़ा जाएगा। तो इस प्रकार से द्वितीय आंग्ल सिख युद्ध खत्म होता है। सेकंड बात करें तो डलहौजी ने सिक्किम पर दो अंग्रेजी डॉक्टरों के साथ दुर्व्यवहार का आरोप लगाकर अधिकार कर लिया था। यह घटना 1850 के समथिंग की है और हुआ ये था, सिक्किम में उस वक्त चौंगियाल शासक थे और उनके दरबार में दो डॉक्टर जूते पहन के चले गए थे, तो राजा ने उन्हें बाहर निकाल दिया था। डॉक्टर आए और सिक्किम के बारे में जो घटनाक्रम था इसके बारे में डलहौजी को जानकारी दी। डलहौजी ने इस छोटी सी बात को अपमान मानते हुए सिक्किम पर हमला कर दिया और सिक्किम को जीत लिया। तो इस प्रकार से अगली बात करें, लोअर बर्मा तथा पीगू का ब्रिटिश साम्राज्य में विलय भी डलहौजी के समय में ही किया गया था। उसके समय में ही द्वितीय आंग्ल बर्मा युद्ध लड़ा गया, जिसका परिणाम था कि बर्मा की हार तथा लोअर बर्मा और पीगू को अंग्रेजी साम्राज्य में विलय कर लिया गया। तो भारत की जो भौगोलिक सीमाएं थी वहाँ तक भारत का विस्तार हो गया और 1852 तक ये विस्तार पूरा फैल चुका था। डलहौजी के शासनकाल में एक सिद्धांत आया जिसको कहते हैं व्यपगत का सिद्धांत, इंग्लिश में कहते हैं डॉक्ट्रिन ऑफ लैप्स। और इस सिद्धांत के आधार पर अधिक जो है डलहौजी को याद किया जाता है। भारतीय रियासतों को इसने तीन भागों में बांटा था। आपको ये याद रखना चाहिए कि व्यवगत के सिद्धांत की जो तीन अलग अलग हमारे पास रियासतें आने वाली हैं, पहली है ऐसा वर्ग या ऐसी रियासतें जो शामिल की जाएंगी पहले वर्ग में जिन्हें न तो अंग्रेज़ों के अधीन स्वीकार की गई थी, मतलब ऐसी रियासतें जिन्होंने ना तो अंग्रेज़ों की अधीनता स्वीकार की थी और ना ही ये अंग्रेज़ों को कभी कर देती थी। दूसरी रियासतों में इसने ऐसे लोगों को शामिल किया, ऐसी रियासतों को शामिल किया जो पहले से मुग़ल एवं पेशवाओं के अधीन थी और वर्तमान समय में अंग्रेज़ों के ये अधीनस्थ हो गई थी। तो इस प्रकार से दूसरी रियासतें थी। तीसरी रियासतें इसने बोला कि ऐसी रियासतें जो अंग्रेज़ों से सनद प्राप्त करती हैं और अंग्रेज़ों के अधीन हैं। तो यहाँ पर डलहौजी ने तय किया कि प्रथम वर्ग या जो पहली श्रेणी की रियासतें हैं उनको गोद लेने का अधिकार हम नहीं छीन सकते, जबकि दूसरा वर्ग और तीसरे वर्ग के अंतर्गत आने वाली जितनी भी रियासतें हैं आ, हमारी आज्ञा से ही गोद लेने का उनको अधिकार मिलेगा, ऐसा डलहौजी ने बोला। और हम इस मामले में अनुमति भी दे सकते हैं और अनुमति नहीं भी दे सकते हैं। वैसा प्रयास जो है अनुमति देने का ही रहेगा, परंतु तीसरी श्रेणी या वर्ग में जो रियासतें आती हैं उनको उत्तराधिकार में या गोद लेने की अनुमति कदापि नहीं दी जाएगी। तो इस प्रकार का पूरा प्रावधान किया गया। भारतीय रियासतों को इन तीन वर्गों में विभाजित करना डलहौजी ने अपनी मर्जी से किया था। तो इस प्रकार डलहौजी ने अपनी विलय नीति से भारत की प्राकृतिक सीमाओं तक अंग्रेजी साम्राज्य का विस्तार कर दिया था। अब बात करते हैं पेशवाओं की। तो सबसे पहले पेशवा बाजीराव द्वितीय 1853 में इसकी मृत्यु होने के बाद इसका जो दत्तक पुत्र था नाना साहेब, उसको डलहौजी ने पेंशन देने से मना कर दिया और ये कहा कि जो पेंशन अंग्रेज बाजीराव को देते थे वो उसकी व्यक्तिगत पर्सनल पेंशन थी, ये पेशवा पद की पेंशन नहीं थी। तो अगर आपसे पूछा जाए कि नाना साहब को पेंशन देने से मना किसने किया, तो लार्ड डलहौजी ने किया। लार्ड डलहौजी के समय धार्मिक निर्योग्यता अधिनियम 1856 पारित किया गया था और इस अधिनियम के अनुसार ईसाई धर्म स्वीकार करने वाले उत्तराधिकारियों को उनके पूर्वजों की संपत्ति से वंचित नहीं किया जाएगा, ऐसा प्रावधान धार्मिक निर्योग्यता अधिनियम 1856 में किया गया था। डलहौजी ने जो हमारे प्रशासनिक सुधारों की अगर बात करें तो उसने कई प्रशासनिक सुधार किए, जैसे बंगाल में एक लेफ्टिनेंट गवर्नर की नियुक्ति की और उन नए प्रदेशों जिन्हें हाल ही में ब्रिटिश साम्राज्य में मिलाया गया था को डलहौजी ने सीधे प्रशासन की व्यवस्था की, जिसे नॉन रेगुलेशन प्रणाली कहा गया।
इसके अंतर्गत नियुक्त कमिश्नरों को प्रत्यक्ष रूप से गवर्नर जनरल के प्रति उत्तरदायी बनाया गया। जैसे आज है कि जितने भी हमारे केंद्र शासित प्रदेश हैं वो डायरेक्टली राष्ट्रपति के प्रति उत्तरदायी होते हैं। अगली बात करते हैं सैन्य सुधारों के अंतर्गत। तो डलहौजी ने तोपखानों के मुख्यालय को कलकत्ता से कहाँ स्थानांतरित किया? मेरठ स्थानांतरित किया। सेना का मुख्यालय इसने कहाँ स्थानांतरित किया? तो बहुत अच्छी जगह स्थानांतरित करेगा, शिमला में। तो सेना का मुख्यालय शिमला में स्थापित कर दिया इसने। और डलहौजी ने 1856 में ये सभी कार्य किए थे। डलहौजी ने सेना में भारतीय सैनिकों की कटौती कर दी। अच्छा, अगर ये भारतीय सैनिकों की कटौती करेगा तो अब किसकी वृद्धि करेगा? ब्रिटिश सैनिकों की वृद्धि करेगा। उसने पंजाब में नई अनियमित सेना का गठन किया एवं गोरखा रेजिमेंट के सैनिकों की संख्या में भी वृद्धि कर दी। तो इस प्रकार से सैनिक सुधार हो गए। शिक्षा संबंधी सुधारों की अगर बात करी जाए तो डलहौजी ने 1854 में वुड डिस्पैच को लागू किया। प्राथमिक शिक्षा के लेकर विद्यालय स्तरीय शिक्षा के लिए एक व्यापक योजना बनाई गई। इसके तहत जिलों में एंग्लो वर्नाकुलर स्कूल, प्रमुख नगरों में सरकारी कॉलेज तथा तीन प्रेसिडेंसी कोलकाता, मद्रास और बम्बई में एक एक विश्वविद्यालय स्थापित किए गए, ऐसा इसने प्रावधान किया। साथ ही प्रत्येक प्रदेश में एक शिक्षा निदेशक नियुक्त भी इसने किया। प्रेसिडेंसियों में स्थापित जो विश्वविद्यालय थे लंदन विश्वविद्यालय के आधार पर बनाए गए थे। बात करते हैं डलहौजी को रेलवे का जनक भी माना जाता है, क्योंकि उसके प्रयत्नों के फलस्वरूप ही महाराष्ट्र में 1853 में बम्बई से थाने तक प्रथम रेलगाड़ी चलाई गई थी। रेल व्यवस्था डलहौजी के व्यक्तिगत प्रयासों का प्रतिफल थी। अंग्रेजों ने इसमें खूब पूंजी लगाई। डलहे जो डलहौजी है को भारत में विद्युत तार की शुरुआत करने का श्रेय भी प्राप्त होता है। डाक विभाग में सुधार करते हुए डलहौजी ने 1854 में एक नया पोस्ट ऑफिस एक्ट पास किया। इस एक्ट के तहत तीनों प्रेसिडेंसियों में एक एक महानिदेशक की नियुक्ति करने की व्यवस्था की गई थी। देश के अंदर दो पैसे की दर से पत्र भेजने की व्यवस्था भी की गई। पहली बार डलहौजी ने भारत में डाक टिकटों का प्रचलन भी किया। इससे पहले जो डाक थी वो फ्री में जाती थी, अब इसने दो पैसे की व्यवस्था कर दी, तो यहाँ से भी रेवेन्यू आएगा सरकार को। डलहौजी ने पृथक रूप से भारत में पहली बार सार्वजनिक निर्माण विभाग, जिसको पीडब्ल्यूडी कहते हैं, की स्थापना की। गंगा नहर का निर्माण कर 8 अप्रैल 1854 को उसने सिंचाई के लिए खोल दिया गया। पंजाब में बारी दोआब नहर का निर्माण कार्य भी इसने शुरू करवाया। डलहौजी ने ग्रांड ट्रंक रोड का निर्माण कार्य भी पुनः शुरू करवाया था।
अगर वाणिज्यिक सुधारों की बात करें तो वाणिज्यिक सुधारों के अंतर्गत बंदरगाहों को अंतर्राष्ट्रीय व्यापार के लिए खोल दिया गया। कराची, कलकत्ता एवं बम्बई बंदरगाहों को आधुनिक बनाने का प्रयास किया गया। एक कमिश्नर की रिपोर्ट के आधार पर डलहौजी ने 1854 में एक स्वतंत्र विभाग के रूप में सार्वजनिक निर्माण विभाग की स्थापना भी की थी। तो इस प्रकार से आपके डलहौजी ने बहुत सारे काम किए हैं। तो सबसे ज़्यादा प्रश्न डलहौजी से आएंगे। इसके बाद आने वाले होंगे लॉर्ड कैनिंग, अठारह सौ सत्तावन की क्रांति के बाद आएंगे। नेक्स्ट वीडियो में हम समझेंगे भारत के गवर्नर जनरल और वायसराय के बारे में। तो पार्ट सी का इंतज़ार कीजिए और जब तक जो डलहौजी वाला पार्ट है इसको आप कंठस्थ याद कीजिएगा। बहुत ही ज़्यादा प्रश्न इस पार्ट से पूछे जाते हैं। तो दोस्तों जुड़े रहिए हमारे साथ और सुनते रहिए सूर्यवंशी एकेडमी का यूट्यूब चैनल। तब तक के लिए धन्यवाद।